क्या करें और क्या ना करें। जैसे बौद्ध धर्म में panchshil है, वो आचरण के बारे में बताते हैं कि हमारे आचरण कैसा होना चाहिए, उसमें ये शीलों का अंदर समावेश होना चाहिए। शील क्या है कि एक इंसान को समाज में रहते हुए, जैसे कि सोसाइटी का प्रोटेक्शन कौन करता है, पुलिस करती है, गवर्नमेंट करती है, लेकिन एक इंसान का जो शरीर है, उसका मन है, उसका दिमाग है, उसे भी एक वो चाहिए कि वो कहीं गलत रास्ते पे ना जाने लगे। उसे भी एक कोड चाहिए, एक कानून के तहत रहना चाहिए, एक नियमों के तहत रहना चाहिए। तो ये जो नियम है यही धर्म कहलाते हैं। बौद्ध धर्म कोई एक अलग चीज़ नहीं है ये।
लेकिन मैडम कुछ लोग इसको वैज्ञानिक धर्म मानते हैं।
जी, वैज्ञानिक धर्म इसलिए कहते हैं क्योंकि आप इसमें सोचते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। अगर कोई कहे कि पत्थर पे आप दूध चढ़ाओ, तो बौद्ध धर्म कहता है कि पहले आप सोचिए कि पत्थर पे दूध चढ़ाने से या फल फ्रूट मिठाई चढ़ाने से क्या किसी इंसान की मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं, क्या ऐसा हो सकता है? अब हम उसमें साइंटिफिक रीज़न लगाएंगे, दिमाग लगाएंगे, क्योंकि बुद्ध कहते हैं कि अपो दीपो भव, इसका मतलब ये कि आप खुद सोचिए क्या ऐसा करने से आपको कुछ फल की प्राप्ति हो रही है। अगर नहीं हो रही है तो पत्थर को कुछ भी चढ़ाने से कुछ नहीं मिलेगा। तो आप ऐसे इंसान को दीजिए या खिलाइए या उसके संरक्षण में रहिए जिसके संरक्षण में रहने से आपको ज्ञान मिले या कुछ और उपलब्धि हो। तो हमें सोचने की समझ जो है वो इस बौद्ध धर्म में आती है, क्योंकि ये वैज्ञानिक धर्म है। और सारे धर्म क्या कहते हैं कि जो लिखा है धार्मिक पुस्तकों में, ग्रंथों में, किताबों में, सिर्फ वही धर्म है, उसी के अनुसार आपको आचरण करना है। बौद्ध धर्म मना करता है। बौद्ध धर्म कहता है पहले आप उसे अपने अंदर उतार के देखिए, आप उसे समझिए कि क्या ऐसा करना सही है, तब उसे अपनाइए। जी।